हेलो गाइज गुड मॉर्निंग वेल्कम बैक टो मैं न्यू ब्लोग समी सुवग कर समय है मैं उठके फ्रेश होके ब्रस रस करके चाय बिस्केट खाके मेरी बेटी के लिए नास्ता बनाने वाली हूं डेली अलग-अलग बनाती हूं आज सोचा मैंने दलिया बना दूँ आज क्योंकि गाजर मेरे पास अभी था नहीं और ये आदा घंटा इसको दलिया को भीगा देना है मैंने भीगा दिया है आदा घंटा और इसको अच्छे से दोग के देखी कूकर में डाल देना है कुछ भी नहीं करना है बस जितने भी कटा हुआ है गोवी मटर आलू टमाटर जो भी उसको कूकर में डाल देना है और स्वाजनुसार नमक खल्दी डाल देना है और एक कटोरी में भीगा था दल्या इसलिए डेड़ कटोरी पानी दे रही हूं आप लोग अपने हिसाब से दिजेगा अगर बनाना चाहें तो ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है बड़े भी खा सकते हैं ऐसा नहीं बच्चे बस खाते हैं और इसको तीन सीटी मरवाना है कूकर में तो देखिए एक सीटी लग चुका है ये दूसरा सीटी अब ये तीन सीटी लग चुका है मैंने इसको बंद कर दिया है और हमारा दलिया बंद के तयार है अब इसको दो मिनट ऐसी रखके फिर खोलेंगे ये देखिए बिल्कुल रेडी है हमारा दलिया अब मैं अपनी बेटी के लिए निकालती हूँ देखें कितना स्वादेष्ट दिख रहा है खाने में भी अच्छा है न अदेंग्ट है और ये थोड़ा से घी दे देंगे इसमें क्योंकि ऑइल ओडी कुछ दिया नहीं है बच्चों के लिए जितना हो सकते ऑईल अवर्ट करें गी अच्छा है बच्चों के लिए तो मैं अब मैं इसको खिलाने वाली हूं मेरी बेटी को सुबह तो उठके होरलिक्स दूद्ध पी लेती है उसके बाद 9-9 बचे खिला देती हूं उसको कुछ मिनास्ता तो आज मैंने दलिया बनाया है तो मेरा ये चोटा सब लोग आप लोग को कैसा लगा प्लेस कॉमेंट करके बत आजयरा